हेलो दोस्तों, मैं Upasana Singh स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल Media Darbar Entertainment के खास शो Khabar chote parde में। दोस्तों, TV reality show Indian Idol 12 में एक शॉकिंग इविक्शन हुआ है और इस इविक्शन के बाद शो फिनाले की ओर एक और कदम बढ़ गया है। चलिए जानते हैं इस वीक कौन सा कंटेस्टेंट शो से बाहर हुआ है और कौन है वो कंटेस्टेंट जो टॉप 6 में शामिल हुए हैं। लेकिन इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। टीवी का सबसे पसंदीदा singing reality show Indian Idol 12 से आशीष कुलकर्णी का सफर अब खत्म हो चुका है। वो इस शो से अब बाहर हो गए हैं। कम वोट मिलने के कारण आशीष शो में टॉप 6 कंटेस्टेंट में अपनी जगह बनाने से चूक गए। आशा भोसले स्पेशल शो में परफॉर्मेंस के बाद शो के जज अनु मलिक ने कहा कि इस बार का फैसला पूरी तरह से जनता के हाथों में है। इसके बाद सभी टॉप 7 कंटेस्टेंट को मंच पर बुलाया गया। शो के जज अनु मलिक ने सबसे पहले ज्यादा वोट मिलने वाले कंटेस्टेंट के नाम का खुलासा किया। अनु मलिक ने कहा कि कंटेस्टेंट मेरे हाथ में जनता का फैसला है। सबसे ज़्यादा वोट जिसको मिले हैं वो है अरुणिता कांजीलाल। अरुणिता को अनु मलिक ने कहा कि उन्हें जनता ने सबसे ज़्यादा वोट देकर आपको सेव किया है और वो इस इविक्शन से सुरक्षित हैं। इसके बाद फिर सबसे कम वोट मिलने की वजह से बाहर होने वाले कंटेस्टेंट के नाम की घोषणा की गई। जनता के वोट के आधार पर जिस कंटेस्टेंट को सबसे कम वोट मिले हैं वो कोई और नहीं बल्कि आशीष कुलकर्णी है। उनका इंडियन आइडल का सफ़र यहीं ख़त्म होता है। आशीष के शो से बाहर होने की बात पर सभी लोग काफ़ी दुखी हो जाते हैं। आशीष की मुंह बोली बहन shanmukhapriya भी रोने लगती है। इसी बीच शो के स्क्रीन पर आशीष के बिताए हुए कुछ खास पलों को दिखाया जाता है। शो में आशीष से पहले anjali gaikwad और सबई भट्ट जैसे टैलेंटेड कंटेस्टेंट को भी अलविदा कहना पड़ा था। आशीष कुलकर्णी के शो से बाहर होने के बाद अब शो को टॉप 6 कंटेस्टेंट मिल गए हैं। उत्तराखंड के पवनदीप राजन, महाराष्ट्र की सायली कामले, बेंगलोर के निहाल, हैदराबाद की shanmukhapriya, कोलकाता की अरुणिता कांजीलाल और उत्तर प्रदेश के दानिश, ये इस शो के टॉप 6 कंटेस्टेंट हैं। यानी कि इनमें से ही कोई एक ग्रैंड फिनाले में इंडियन आइडल 12 के इस सीजन को जीतकर ट्रॉफी अपने नाम करेंगे। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि किस कंटेस्टेंट को जनता ज़्यादा वोट देती है, पर ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल इतना ही, कल फिर मिलूंगी आपसे एक नई खबर के साथ। मेरे वीडियो को पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.